अज की एक्सल वीडियो में हम देखने वाला है कि कैसे हम duplicate values को highlight कर सकते हैं आप यहां पर देख सकते ही मेरे पास काफी huge data है अब मुझे यहां पर चेक करना है कितनी values मेरी duplicate है तो हम इसे dealers name के according highlight करेंगे तो हमें पहले हमारा data select कर लेना है फिर उसके बाद हमें जाना है home tap पर यहां पर styles option में आपको conditional formatting show होगा इसे click करते ही आपको highlight sales rules category मिलेगी यहां पर आपको duplicate values option पर click करना है फिर उसके बाद एक dialogue box pop up होगा अब यहां पर आप देख सकते हैं duplicate option selected है उसके बाद आपको highlight coloring तो यहां पर आप देख सकते हैं इसे red color में highlight किया गया है आप इसे चाहिए तो green color में भी कर सकते हैं yellow color में भी कर सकते हैं या फिर आप custom format option पर जाके कोई different color भी select कर सकते हैं तो हम यहां पर light red select कर लेंगे उसके बाद हम कर देख सकते हैं हमारी duplicate values यहां पर सारी highlight हो चुकी है तो दोस्तो excel में इस तरीकी के और भी videos देखने के लिए वो भी Hindi language में जल्दी से जाके हमारे YouTube channel को subscribe करें वीडियो को like करें और वीडियो को share जरूर करिएगा thank you very much